एक बार की बात है, एक छोटे से शहर में माया नाम की एक युवा छात्रा रहती थी। माया एक औसत छात्रा थी जो अक्सर निराश महसूस करती थी और अपनी क्षमताओं पर संदेह करती थी। उसने आत्मविश्वास के साथ संघर्ष किया और उसे अपनी पढ़ाई में प्रेरित रहने के लिए चुनौतीपूर्ण पाया। एक दिन माया को एक प्रसिद्ध वैज्ञानिक की कहानी मिली, जिसने सफलता प्राप्त करने से पहले अनगिनत असफलताओं का सामना किया। वैज्ञानिक की दृढ़ता से प्रेरित होकर माया ने महसूस किया कि सफलता केवल स्वाभाविक रूप से प्रतिभाशाली लोगों के लिए ही नहीं, बल्कि उन लोगों के लिए भी थी जो बाधाओं को दूर करने के लिए दृढ़ थे। एक नए दृढ़ संकल्प के साथ माया ने आत्मसुधार की यात्रा शुरू करने का फैसला किया। उसने हर दिन अपने लिए छोटे, प्राप्त करने योग्य लक्ष्य निर्धारित करना शुरू कर दिया। वह जल्दी उठ जाती, अपने पाठों की समीक्षा करती और आने वाले दिन के लिए एक अध्ययन योजना बनाती। माया ने अपने शिक्षकों से भी मार्गदर्शन मांगा और कठिनाइयों का सामना करने पर मदद मांगी। वह अपने शिक्षकों को सलाहकारों के रूप में देखने लगीं, जो वास्तव में उनकी प्रगति की परवाह करते थे। उनके प्रोत्साहन और समर्थन ने उन्हें आगे बढ़ते रहने का आत्मविश्वास दिया। जैसे जैसे माया ने अपनी यात्रा जारी रखी, उसने सकारात्मक बदलावों को नोटिस करना शुरू कर दिया। उसके ग्रेड में सुधार होने लगा और उसे उपलब्धि की बढ़ती भावना महसूस हुई। जितना अधिक उसने अपनी पढ़ाई में निवेश किया, उतना ही उसे अपनी क्षमता का एहसास हुआ। हालांकि माया को अभी भी रास्ते में चुनौतियों का सामना करना पड़ा। ऐसे समय थे जब वह अभिभूत महसूस कर रही थी और हार मान लेना चाहती थी, लेकिन उसने वैज्ञानिक की कहानी को याद किया और खुद को याद दिलाया कि असफलता बस सीखने और बढ़ने का अवसर है। माया ने खुद को समान विचारधारा वाले दोस्तों से घेर लिया, जिन्होंने उसकी आकांक्षाओं को साझा किया। उन्होंने अध्ययन समूहों का गठन किया और एक दूसरे को केंद्रित रहने के लिए प्रेरित किया। उन्होंने एक दूसरे की सफलताओं का जश्न मनाया और चुनौतीपूर्ण समय के दौरान एक दूसरे को ऊपर उठाया। समय के साथ माया की मेहनत और संकल्प रंग लाया। उसने न केवल अकादमिक रूप से उत्कृष्ट प्रदर्शन किया, बल्कि एक मजबूत कार्य नीति और लचीलापन भी विकसित किया। माया ने महसूस किया कि सफलता केवल अच्छे ग्रेड प्राप्त करने के बारे में नहीं है, बल्कि व्यक्तिगत विकास और आत्मसुधार की यात्रा के बारे में है। इसलिए प्रिय विद्यार्थी, जब आप निराश महसूस करें तो माया की कहानी को याद करें। अपने आप पर विश्वास करें, लक्ष्य निर्धारित करें, मार्गदर्शन प्राप्त करें, अपने आप को सकारात्मकता से घेरें और कभी हार न मानें। एक छात्र के रूप में आपकी यात्रा केवल अकादमिक उपलब्धियों के बारे में ही नहीं है, बल्कि व्यक्तिगत विकास और अपनी वास्तविक क्षमता की खोज के बारे में भी है। चुनौतियों को गले लगाओ, असफलताओं से सीखो और सफलता के लिए प्रयास करते रहो। आप में बदलाव लाने की शक्ति है और आपकी यात्रा आज से शुरू हो रही है।